नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। नांदेड़ जिले के भोकर हिमायत नगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर मौजे टाकराला इलाके में बांस के जंगल में तीन लोगों के शव मिले हैं। तीनों शव एक ही परिवार के हैं, जिनमें पति, पत्नी और उनका सत्रह वर्षीय बेटा शामिल है। इस बीच एसटी निगम परिवहन निगम का गतिरोध तोड़ने वाला पहला डिपो शेगांव बना है। राज्य के 250 डिपो में से सिर्फ इसी डिपो ने हड़ताल वापस ली है। तो राज्य में बढ़ते बाल विवाह के मामले से चिंतित महिला आयोग ने सरकार से सिफारिश की है कि बाल विवाह के मामले सामने आने के बाद स्थानीय जनप्रतिनिधियों या स्थानीय अधिकारियों जैसे तलाठी व सरपंच को उनके पद से हटा दिया जाए। उधर कोविड के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे के बीच प्रदेश सरकार ने कोरोना की आरटीपीसीआर जांच की दर को एक बार फिर कम कर दिया है। इसके अलावा महाराष्ट्र में विदेश से लौटे एक सौ नौ लोगों का कुछ पता नहीं चल रहा है। कल्याण डोंबिवली नगर पालिका के प्रमुख विजय सूर्यवंशी ने बताया कि हाल ही में विदेश से दो सौ पंचानवे लोग लौटे हैं, जिनमें से फिलहाल 109 का पता नहीं चल सका है। प्रदेश से इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
नांदेड़ जिले के भोकर हिमायत नगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर मौजे टाकराला इलाके में बांस के जंगल में तीन लोगों के शव मिले हैं। पुलिस द्वारा घटनास्थल के किए गए मुआयने के मुताबिक तीनों शव एक ही परिवार के हैं, जिनमें पति पत्नी और उनका सत्रह वर्षीय बेटा शामिल है। इनमें से पत्नी व बेटे की लाशों को पत्थर से कुचला गया है, साथ ही दोनों के हाथ पैर भी बंधे हुए थे। इसके अलावा पति की लाश पेड़ से फांसी पर लटकी हुई मिली है। तीनों लाशों की शिनाख्त भी हो गई है। पुलिस के अनुसार तीनों लाशें हिमायतनगर तहसील के मौजे टेबी के कावले परिवार की है। परिवार का एक अठारह वर्षीय बेटा लापता बताया जा रहा है। यह भी बताया जा रहा है कि तीनों लाशें करीब पाँच से छह दिन पुरानी है। जानकारी के अनुसार शांतामन कावले उम्र 45, सीमा कावले उम्र 40, यह दंपति अपने दो बेटे अभिजीत कावले उम्र 18 और सुजीत कावले उम्र 17 के साथ पहले मुंबई में रहते थे, लेकिन कोरोना काल में लगाए गए पहले लॉकडाउन के दौरान कावले परिवार नांदेड़ जिले के हिमायतनगर तहसील के मौजे टेबी अपने पैतृक गांव आ गया था। यहां पर शांतामन कावले खेतीबाड़ी कर अपने परिवार का पालन पोषण कर रहा था। पिछले 8-10 दिनों से अचानक कावले परिवार के चारों सदस्य गांव से लापता हो गए। गांव वालों को लगा कि वे पुनः मुंबई चले गए हैं, लेकिन सोमवार को बांस के जंगल में कुछ लोगों को तीन लाशें दिखाई दी। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
एक तरफ अपनी मांगों को लेकर जहां प्रदेश भर में एसटी कर्मचारियों ने बस सेवा ठप कर रखी है, वहीं दूसरे ऐसे भी डिपो हैं जहां के कर्मचारी काम पर वापस आने लगे हैं। इससे यात्रियों में खुशी की लहर है, क्योंकि उन्हें आवागमन में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इसी बीच एसटी निगम परिवहन निगम का गतिरोध तोड़ने वाला पहला डिपो शेगांव में बना है। राज्य के 250 डिपो में से सिर्फ इस डिपो ने ही हड़ताल वापस ली है। कल ही यहाँ डिपो में एसटी बसें शुरू करने का कोई प्रयास किया था, मगर पास के पैठन नेवासा तथा पाथर्डी डिपो के कर्मचारियों ने विरोध किया था। बस के चालक नामदेव खंडागले पर पथराव भी किया था। शनिवार को 13, रविवार को 26 और सोमवार को 30 एसटी बसें सड़क पर दौड़ी। आज भी परिचालन शुरू है। यात्रियों की प्रतिक्रिया अच्छी मिल रही है। इसी बीच बीते शुक्रवार को परिवहन मंत्री अनिल परब ने कहा कि उन्होंने एसटी की अवैध हड़ताल के लिए सहानुभूतिपूर्ण समाधान खोजने की लगातार कोशिश की थी। यह कहते हुए कि अब मेस्मा के तहत कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि एसटी आपातकालीन सेवा में आ रहे हैं, इसलिए शेगांव डिपो से शुरू की गई बसें सुचारू रूप से चल रही है और कहीं भी कोई अनुचित घटना नहीं हुई है। यात्रियों का बेहतर प्रतिसाद मिल रहा है। राज्य में बढ़ते बाल विवाह के मामलों से चिंतित महिला आयोग ने सरकार से सिफारिश की है कि बाल विवाह के मामले सामने आने के बाद स्थानीय जनप्रतिनिधियों या स्थानीय अधिकारियों जैसे तलाठी व सरपंच को उनके पद से हटा दिया जाए। इसके लिए बाल विवाह कानून में जरूरी सुधार किया जाए। राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष रूपाली चाकनकर ने कहा कि पिछले दो सालों से बाल विवाह के बढ़ते मामले देखते हुए राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र लिखकर यह नियम बनाने की मांग की गई है। पिछले एक साल में राज्य में बाल विवाह के 914 मामले सामने आए। सोलापुर, बीड, औरंगाबाद, अहमदनगर, जालना, बुल्ढाना इनमें सामने आए बाल विवाह के मामले रोके गए हैं। इसके अलावा बाल विवाह के मामलों में इक्यासी एफआईआर दर्ज की गई है। चाकनकर ने कहा कि यह तो वे मामले हैं जो सामने आए हैं। इसके अलावा बड़ी संख्या में ऐसे मामले हैं जो सामने नहीं आते। बड़ी संख्या में लड़कियों का विवाह 14 से 15 साल की आयु में कर दिया जाता है। साल भर में ही इन लड़कियों को मातृत्व का बोझ भी उठाना पड़ता है। हम चाहते हैं कि बाल विवाह कानून में सुधार किया जाए और मामले सामने आने पर सरपंच, तलाठी और विवाह पंजीयन अधिकारी के खिलाफ जांच कर दोषी पाए जाने पर उनका पद रद्द कर दिया जाए। चाकनकर ने कहा कि बाल विवाह रोकने के लिए यह कदम उठाना बेहद जरूरी है। कोविड के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे के बीच प्रदेश सरकार ने कोरोना की आरटीपीसीआर जांच की दर को एक बार फिर कम कर दिया है। सोमवार को सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने इस संबंध में शासनादेश जारी किया है। कोरोना आरटीपीसीआर जांच के लिए मरीज के खुद के निजी लैब में जाकर नमूना देने पर अब केवल तीन सौ पचास रुपए वसूले जाएंगे। अभी तक इसके लिए मरीजों को पाँच सौ रुपए देने पड़ते थे। शासनादेश के अनुसार सरकार ने आईसीएमआर और एनबीएमएल मान्यता प्राप्त निजी प्रयोगशाला में आरटीपीसीआर जांच की अधिकतम दर निश्चित की है। सरकार के इस फैसले से नागरिकों को थोड़ी राहत मिलने की उम्मीद है। प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि राज्य के निजी लैब चालक आरटीपीसीआर जांच की अधिकतम दर से ज्यादा पैसे नहीं वसूल सकेंगे। कोरोना की आरटीपीसीआर जांच की संशोधित नई दर प्रति जांच 350, 500 और 700 रुपए होगी, जबकि पहले 31 मार्च 2021 को 500, 600 और 800 रुपए लागू की गई थी। इसके पहले पिछले साल मार्च 2020 में कोरोना महामारी की शुरुआत के दौर में मरीजों को आरटीपीसीआर जांच के लिए 4500 रुपए देने पड़ते थे। सरकार ने रैपिड एंटीजन और एंटीबॉडी जांच की दर को भी कम किया है। रैपिड एंटीजन जांच के लिए 100, 150 और 250 रुपए देना होगा। पहले एंटीजन जांच के लिए 150, 200 और 300 रुपए देने पड़ते थे। एंटीबॉडी जांच के लिए दर 200, 250 और 350 रुपए कर दी गई है। पहले यह दर 250, 300 और 400 रुपए थी। महाराष्ट्र में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के अब तक 10 मरीज सामने आ चुके हैं। मुंबई में मिले दोनों ओमिक्रॉन संक्रमितों ने फाइजर कंपनी की कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज ली थी। इन दोनों में कोरोना के लक्षण नहीं हैं। इन्हें सेवन हिल्स अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं ओमिक्रॉन के अन्य 24 संदिग्ध मरीज भी भर्ती है। सबकी हालत स्थिर है। इस बीच परेशानी यह है कि महाराष्ट्र में विदेश से लौटे 109 लोगों का कुछ पता नहीं चल रहा है। कल्याण डोंबिवली नगर पालिका के प्रमुख विजय सूर्यवंशी ने बताया कि हाल में विदेश से दो सौ पंचानवे लोग लौटे थे, जिनमें से फिलहाल 109 का पता नहीं चल सका है। इनमें से कुछ लोगों के मोबाइल फोन बंद आ रहे हैं, जबकि कई लोगों की ओर से दिए गए पते पर ताला लगा हुआ है। डोंबिवली में एक ओमिक्रॉन संक्रमित मरीज मिला है। बता दें कि महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन संक्रमण का पहला मामला शनिवार को कल्याण डोंबिवली में पाए जाने के बाद रविवार को पिंपरी चिंचवड़ और पुणे में सात लोग ओमिक्रॉन से संक्रमित पाए गए थे। सोमवार को मुंबई में मिले दो ओमिक्रॉन संक्रमित दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग से 24 नवंबर को आए थे। इनमें एक महिला है, इनकी उम्र सैंतीस और 36 वर्ष है। राज्य के स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक इन दोनों के संपर्क में आने वाले हाई रिस्क समूह के 5 और लो रिस्क समूह के 315 लोगों को तलाशा गया है। इन सब की जांच की गई है।
मध्य प्रदेश के विदिशा जिले के गंज बासौदा स्थित सेंट जोसेफ स्कूल में भीड़ द्वारा हमला बोले जाने का मामला सुर्खियों में है। लोगों का आरोप है कि वहां धर्मांतरण कराया जा रहा था। वहीं उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि कोरोना महामारी की वजह से कक्षा बारहवीं के जिन विद्यार्थियों की बोर्ड परीक्षा रद्द कर दी गई थी, उन छात्रों के मूल्यांकन के लिए सीबीएसई की मूल्यांकन योजना अंतिम रूप ले चुकी है। इस मुद्दे पर दोबारा विचार नहीं किया जाएगा।
इसी बीच आईआईटी के डाटा वैज्ञानिक दल ने दावा किया है कि कोविड 19 महामारी की तीसरी लहर फरवरी में आ सकती है। हालांकि पिछली यानी दूसरी लहर से इसे कमजोर करने का अनुमान है। उधर उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष वसीम रिजवी ने हिंदू धर्म स्वीकार करने के बाद कहा कि इस्लाम धर्म से मुझे निकालने के बाद हर जुम्मे के बाद मेरा सिर काटने का फतवा जारी किया जाता था, इसलिए सनातन धर्म स्वीकार कर लिया है। इसके अलावा राजस्थान में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की एंट्री के बाद शैक्षणिक संस्थान बंद किए जाने के फर्जी ऑर्डर पोस्ट को लेकर जयपुर पुलिस में मुकदमा दर्ज हुआ है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
मध्य प्रदेश में विदिशा जिले के गंज बासौदा स्थित सेंट जोसेफ स्कूल में अचानक कुछ लोगों ने हमला बोल दिया। उनका आरोप था कि यहाँ धर्म परिवर्तन कराया जा रहा है, जबकि वहाँ सीबीएसई बारहवीं की परीक्षा चल रही थी। बताया जा रहा है कि इस भीड़ में हिंदूवादी संगठन के भी कुछ लोग शामिल थे। स्कूल पर लोगों ने जमकर पत्थरबाजी और तोड़फोड़ की। हालांकि इस हमले में बच्चों व स्कूल स्टाफ को किसी भी प्रकार की चोट नहीं आई, सभी पूरी तरह से सुरक्षित है। जानकारी के अनुसार बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं ने कलेक्टर के नाम का ज्ञापन देकर सेंट जोसेफ स्कूल में पढ़ने वाले आठ बच्चों का ईसाई धर्म पद्धति अनुसार मतांतरण कराने की बात कहते हुए जांच कराने और कार्रवाई करने की मांग की थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। अगले दिन विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने स्कूल के बाहर इकट्ठा होकर नारेबाजी शुरू की। स्कूल का गेट खुला होने से कुछ गुस्साए लोग स्कूल ग्राउंड में घुस गए और बाहर से पत्थरबाजी करने लगे। पत्थरबाजी से स्कूल के आगे की दीवारों में लगे कांच टूट गए। करीब दो घंटे चले प्रदर्शन के बाद विश्व हिंदू परिषद ने एसडीएम को ज्ञापन देकर प्रदर्शन समाप्त किया। स्कूल मैनेजर ब्रदर एंटोनी ने बताया कि उनके स्कूल को लेकर एक पत्र प्रसारित किया जा रहा है, जिसमें लिखा है कि सेंट जोसेफ स्कूल में आठ हिंदू छात्रों का धर्म परिवर्तन कराकर उन्हें ईसाई बनाया गया, जबकि वे छात्र हमारे स्कूल के नहीं हैं। उच्चतम न्यायालय ने कहा कि कोरोना महामारी की वजह से कक्षा बारहवीं के जिन विद्यार्थियों की बोर्ड परीक्षा रद्द कर दी गई थी, उन छात्रों के मूल्यांकन के लिए सीबीएसई की मूल्यांकन योजना अंतिम रूप ले चुकी है। इसके साथ ही इस योजना पर सर्वोच्च न्यायालय की स्वीकृति की मोहर भी लग गई है। मूल्यांकन योजना के मुद्दे पर अंतिम मुहर लगाते हुए शीर्ष अदालत ने कहा कि इस मुद्दे पर दोबारा विचार नहीं किया जाएगा, इसलिए सीबीएसई की योजना पर उन याचिकाकर्ताओं को भी चुनौती देने की अनुमति नहीं दी जाएगी जिन्हें इस योजना या अंकों के मूल्यांकन के संबंधित में कोई शिकायत है। बता दें कि याचिकाकर्ता सीबीएसई द्वारा तैयार की गई योजना में निर्धारित अनुपात पर सवाल उठा रहे हैं। शीर्ष अदालत ने 17 जून को council for the Indian school certificate examination और सीबीएसई की मूल्यांकन योजनाओं को मंजूरी दी थी, जिसने परिणामों के आधार पर बारहवीं कक्षा के छात्रों के अंकों के मूल्यांकन के लिए thirty to thirty to forty formula अपनाया था।
सीबीएसई ने पहले कहा था कि वह थ्योरी के लिए कक्षा बारहवीं के छात्रों का मूल्यांकन कक्षा दसवीं के बोर्ड से 30 प्रतिशत, कक्षा ग्यारहवीं से 30 प्रतिशत और कक्षा बारहवीं में प्री बोर्ड, यूनिट और मिड टर्म में प्रदर्शन के आधार पर 40 प्रतिशत अंकों के आधार पर करेगा। ओमिक्रॉन वेरिएंट के साथ भारत में नए खतरे बढ़ा रहे कोरोना वायरस की वजह से कोविड 19 महामारी की तीसरी लहर फरवरी में आ सकती है। हालांकि पिछली यानी दूसरी लहर से कमजोर रहने का अनुमान है। ये दावे आईआईटी के डाटा वैज्ञानिक दल ने किए हैं। उनके अनुसार तीसरी लहर में एक से डेढ़ लाख तक अधिकतम मामले प्रतिदिन आ सकते हैं। अध्ययन दल में शामिल डाटा वैज्ञानिक मनिंद्र अग्रवाल ने बताया कि इस बड़े आंकड़े के पीछे ओमिक्रॉन ही हो सकता है। हालांकि अब तक यही देखने में आया कि ओमिक्रॉन की घातकता डेल्टा जैसी नहीं है। दक्षिण अफ्रीका में मिल रहे मामलों को देखने की जरूरत है, जहां अत्यधिक मामले के बावजूद अभी भर्ती होने वालों की दर कम है, लेकिन इसे हल्के में नहीं लिया जा सकता। आने वाले दिनों में वहां नए संक्रमण व भर्ती करवाए गए लोगों का अनुपात देखकर स्थितियां और साफ होंगी। हाल ही में विज्ञान एवं तकनीक विभाग के सूत्र ने मॉडल प्रस्तुत किया था, जिसमें वायरस का कोई नया वेरिएंट आने पर तीसरी लहर के अक्टूबर में आशंका जताई गई थी। हालांकि नवंबर आखिरी हफ्ते में नया वेरिएंट ओमिक्रॉन सामने आया है, इसलिए विभाग के मॉडल में जताई गई आशंका पूरी तरह से खत्म नहीं होती, केवल समय बदल सकता है। उनके अनुसार बूस्टर डोज के फायदों को लेकर अब तक कोई पुख्ता वैज्ञानिक साक्ष्य सामने नहीं आए हैं। उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष वसीम रिजवी ने कल सोमवार को इस्लाम धर्म छोड़कर हिंदू धर्म स्वीकार करने के बाद कहा कि इस्लाम धर्म से मुझे निकालने के बाद हर जुम्मे के बाद मेरा सिर काटने का फतवा जारी किया जाता और इनाम बढ़ाया जाता, इसलिए सनातन धर्म स्वीकार कर लिया। यह भी कहा कि उनके परिवार में जो हिंदू धर्म नहीं अपनाएगा मैं उनको त्याग दूंगा। वसीम रिजवी से जितेंद्र नारायण बनने के बाद उन्होंने कहा कि किताब के विमोचन के बाद मुझे इस्लाम धर्म से निष्कासित कर दिया गया था। उसके बाद मेरी मर्जी थी कि मैं किस धर्म को अपनाऊं। मैंने सभी धर्मों को पढ़ा और जाना तो मुझे सबसे अच्छा हिंदू धर्म लगा। इसमें इंसानियत की रक्षा की बात कही जाती है। यति नरसिंहानंद ने कहा कि वसीम मानवतावादी और दिलेर व्यक्ति है, उन पर कोई आंच नहीं आने देंगे। सनातन धर्म स्वीकार करने के बाद उनके सामने जाति का सवाल न खड़ा हो, इसलिए त्यागी समाज अपने पिता और खानदान के सभी व्यक्तियों की सहमति से अपनी जाति का नाम दिया है। अब से वसीम रिजवी मेरे पिता के तीसरे पुत्र के रूप में जाने जाएंगे। उन्होंने कहा कि हिंदुओं को चाहिए कि वह तन, मन और धन से वसीम का साथ दे। यहाँ सभी को अपनी जिंदगी अपने हिसाब से जीने का पूरा अधिकार है।
राजस्थान में जहां कोरोना की रफ्तार एक बार फिर बढ़ गई है, वहीं दूसरी ओर कोरोना को लेकर सोशल मीडिया पर भ्रामकता भी फैलाई जा रही है। दरअसल राजस्थान में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की एंट्री के बाद शैक्षणिक संस्थान बंद किए जाने के फर्जी ऑर्डर पोस्ट को लेकर जयपुर पुलिस में मुकदमा दर्ज हुआ है। इस वायरल पोस्ट में गृह विभाग के पूर्व शासन सचिव के दस्तखत से सभी शिक्षण संस्थान, स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थान बंद करने के फर्जी आदेश निकाले गए थे। सोशल मीडिया पर यह फर्जी आदेश वायरल होने के बाद लोगों में यह गफलत फैल गई कि क्या वाकई में सरकार ने शैक्षणिक संस्थान बंद कर दिए हैं। हालांकि गृह विभाग में इस फर्जी ऑर्डर को सिरे से खारिज कर दिया है। जयपुर में ओमिक्रॉन के 9 मरीजों की पुष्टि होने के बाद यह फर्जी ऑर्डर वायरल हुआ था। इस ऑर्डर में गृह विभाग की हूबहू लैंग्वेज बनाई गई है। साथ ही गृह विभाग के पूर्व सचिव के फर्जी दस्तखत भी किए गए हैं। इस ऑर्डर की प्रतिलिपि चिकित्सा महकमे के उच्च अधिकारियों, जिला कलेक्टर, एसपी, पुलिस कमिश्नर आदि को भेजने की सूचना दी गई है। इसी कारण लोग गफलत में पड़ गए थे। पुलिस यह पता लगाने में जुटी है कि आखिर यह फर्जी ऑर्डर किसने तैयार किए और सोशल मीडिया पर वायरल करने के पीछे इसका क्या उद्देश्य है।
दुनिया की अन्य खबरों से पहले एक कौतूहल भरी जानकारी हम आपको दे रहे हैं। पिरामिडों के देश मिस्र में दो अलग-अलग मकबरों से एक महिला और एक पुरुष की ममी मिली है, जो 2500 साल पुरानी है। इन प्राचीन ममी के अंदर जीप की जगह पर सोने की प्लेट पाई गई है। शोधार्थियों के अलग-अलग दावे सामने आ रहे हैं। अब बात दुनियादारी की। म्यांमार की सेना ने भारत की पीठ में छुरा घोंपा है। भारत ने अभी तक जिस म्यांमार की सेना को जंगी हथियार से लेकर मानवीय मदद तक दी है, उसी म्यांमार की सेना पूर्वोत्तर के उग्रवादियों को मदद कर रही है। उधर चीन ने ताइवान में फिर अपने 4 सैन्य विमान भेजे, लेकिन ताइवान की जवाबी कार्रवाई से वे भाग खड़े हुए। चीन की ओर से इस महीने यह पांचवी घुसपैठ थी। वहीं पाकिस्तान का अमानवीय चेहरा फिर सामने आया है। वहां के रक्षा मंत्री परवेज खट्टक ने श्रीलंकाई प्रबंधक प्रियंता कुमारा की हत्या को जायज ठहराया है। जी हां, खट्टक ने लिंचिंग को सही ठहराते हुए कहा कि यह गुस्साए नौजवानों का काम था जो धार्मिक भावनाओं से बह गए थे। इसी बीच ब्रिटेन के स्वास्थ्य मंत्री साजिद जाविद ने पुष्टि की है कि इंग्लैंड के कई क्षेत्रों में ओमिक्रॉन का संक्रमण कम्युनिटी ट्रांसमिशन पर पहुंच चुका है। दुनिया भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
पिरामिडों के देश मिस्र में दो अलग-अलग मकबरों से एक महिला और एक पुरुष की ममी मिली है, जो 2500 साल पुरानी है। इन प्राचीन ममी के अंदर जीप की जगह पर सोने की प्लेट पाई गई है। यह मकबरा लाइमस्टोन से बना है। पुरातत्वविदों के मुताबिक पुरुष के अवशेष और उसका मकबरा पूरी तरह से सुरक्षित है। इस मकबरे को सील किया गया था और उसके अंदर कई अद्भुत कलाकृतियां भी बरामद हुई है। पुरातत्वविदों ने बताया कि महिला के अवशेष अच्छी स्थिति में नहीं है और इस बात के संकेत है कि चोरों ने महिला के मकबरे को खोदा भी था। यह खोज यूनिवर्सिटी ऑफ बार्सिलोना के द्वारा की गई है। यूनिवर्सिटी ने कहा कि यह मकबरा मिस्र के 26वें राजवंश का है।
सोने की जीभ अच्छी स्थिति में है और प्राचीन मिस्र की ममियों में अक्सर यह पाया जाता है। बताया जाता है कि इन सोने की जीभ को अंतिम संस्कार के दौरान मरे हुए लोगों के पास इसलिए रखा जाता था ताकि उस इंसान की आत्मा प्राचीन देवता ओसिरिस से बात कर सके। प्राचीन मिस्र में माना जाता था कि ओसिरिस अंडरवर्ल्ड के ऊपर शासन करता है और मरे हुए लोगों की आत्माओं की परीक्षा लेंगे। साथ ही ऐसी मान्यता थी कि सोने की जीभ की मदद से मरा हुआ इंसान ओसिरिस को अपनी आत्मा पर रहम करने के लिए सहमत कर लेगा। पुरातत्वविदों को अभी यह पता नहीं चल पाया है कि ये पुरुष और महिला कौन थे, लेकिन दोनों के मकबरे एक दूसरे के पास बने हैं। भारत ने अभी तक पड़ोसी देश म्यांमार की सेना को जंगी हथियार से लेकर मानवीय मदद तक दी है। इस एहसान के बाद भी म्यांमार की सेना पूर्वोत्तर के उग्रवादियों की मदद कर रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक उग्रवादी गुटों ने जब 13 नवंबर को मणिपुर में खूनी हमला किया, तब म्यांमार के साथ भारत में कभी नरम और कभी गर्म रहने वाले रिश्ते एक बार फिर से उबल पड़े। इस हमले में असम राइफल्स के एक अधिकारी समेत सात लोगों की मौत हो गई। इसमें अधिकारी की पत्नी और छह साल का बच्चा भी शामिल है। इससे साबित होता है कि लोकतंत्र के समर्थकों को बंदूक के बल पर कुचल रही म्यांमार की सेना ने भारत की पीठ में छुरा घोंपा है। जानकारी के अनुसार म्यांमार की सेना ने पूर्वोत्तर भारत में सक्रिय विद्रोहियों को अपने इलाके में कैंप लगाने की अनुमति दे दी है। ये विद्रोही म्यांमार में ट्रेनिंग ले रहे हैं और चीनी हथियारों की मदद से मणिपुर तथा नागालैंड में खूनी हमलों को अंजाम दे रहे हैं। पूर्वोत्तर भारत में सक्रिय उग्रवादी संगठन इसके बदले में म्यांमार में सेना की मदद के लिए लोकतंत्र समर्थक पीपुल्स डिफेंस फोर्सेस के लोगों पर हमले कर रहे हैं। भारत की म्यांमार से लगती 1600 किलोमीटर लंबी सीमा है। यह सीमा कई पहाड़ी और दुर्गम इलाकों से भरी हुई है। इससे उग्रवादियों को भारत में हमला करके म्यांमार भाग जाना आसान होता है। नागा, मणिपुरी और असम के उग्रवादी पिछले कई वर्षों से म्यांमार के सगाइंग इलाके में अपना अड्डा बनाए हुए हैं। यहीं से वे भारत में हमले करके फिर वापस भाग जाते हैं। ताइवान पर बुरी नजर गड़ाए बैठे ड्रैगन अपनी विस्तारवादी नीतियों से बाज नहीं आ रहा है। उसने एक बार फिर से ताइवान में अपने चार सैन्य विमान भेजे हैं। हालांकि ताइवान के जवाबी कार्रवाई से भाग खड़े हुए। चीन की ओर से इस महीने यह पांचवी घुसपैठ है। ताइवान के राष्ट्रीय रक्षा मंत्रालय ने सूचना दी कि बीजिंग से घुसपैठ के जवाब में ताइवान ने विमान भेजे और चीनी विमानों को ट्रैक करने के लिए वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली तैनात करते हुए रेडियो चेतावनी जारी की। यह ध्यान देने वाली बात है कि तेरह चीनी सैन्य विमानों ने इस महीने ताइवान के एयर डिफेंस क्षेत्र में घुसपैठ की है, जिसमें सात स्पॉटर विमान और छह लड़ाकू जेट शामिल है। बता दें कि बीजिंग इस लोकतांत्रिक द्वीप यानी ताइवान पर अपनी संप्रभुता का दावा करता है और इस वजह से उसने ताइवान में सैन्य घुसपैठ बढ़ा दी है। चीन के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित ताइवान लगभग 24 मिलियन लोगों का लोकतांत्रिक देश है। सात दशकों से अधिक समय तक अलग अलग शासन करने के बावजूद चीन ने धमकी दी है कि ताइवान की स्वतंत्रता का अर्थ युद्ध है। यही वजह है कि एक जून को चीनी राष्ट्रपति ने ताइवान को चीन से मिलाने का संकल्प लिया था।
जहां पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान दुनिया को आश्वस्त कर रहे हैं कि श्रीलंकाई नागरिक की हत्या के मामले के अपराधियों को सजा दी जाएगी, वहीं उनके रक्षा मंत्री परवेज खट्टक ने श्रीलंकाई प्रबंधक प्रियंता कुमारा की हत्या को जायज ठहराया है। खट्टक ने लिंचिंग को सही ठहराते हुए कहा कि यह गुस्साए नौजवानों का काम था जो धार्मिक भावनाओं से बह गए थे। जब धर्म की बात आती है तो मैं भी उत्तेजित हो सकता हूँ और गलत कर सकता हूँ। उन्होंने कहा कि सरकार को दोष देने की बजाय यह मीडिया की जिम्मेदारी है कि वह लोगों को ये समझाए जुनून में लड़के ऐसी चीजें करते हैं, जिसका मतलब यह नहीं है कि चीजें खराब है। पाकिस्तानी रक्षा मंत्री का बयान प्रधानमंत्री इमरान खान द्वारा श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे को अवगत कराने के बाद आया था कि यह क्रूर कार्य हमारे देश का गुस्सा और शर्म था। इस पर खान ने ट्वीट किया था कि आज संयुक्त अरब अमीरात में श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे से बात की और सियालकोट में प्रियंता कुमारा की हत्या पर श्रीलंका के लोगों को हमारे देश के गुस्से और शर्म से अवगत कराया। यहाँ एक अहम बात यह है कि पाकिस्तान श्रीलंका से नेत्रदान का सबसे बड़ा प्राप्त करता है। उन्नीस सौ सड़सठ से कम से कम पैंतीस हजार कॉर्निया प्राप्त करने के बाद पाकिस्तान के एक प्रमुख नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर नियाज ब्रोही ने तंज कसते हुए कहा कि श्रीलंकाइयों ने हमें पैंतीस हजार आंखें दान की, लेकिन हमने विजन खो दिया। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की रफ्तार काफी तेज हो चुकी है। अभी तक दुनिया के 44 देशों में इसने दस्तक दे दी है। फरवरी तक इससे भारत में तीसरी लहर के रूप में कहर ढाने की आशंकाएं जाहिर की जा रही है। इसी बीच ब्रिटेन के स्वास्थ्य मंत्री साजिद जाविद ने पुष्टि की है कि इंग्लैंड के कई क्षेत्रों में ओमिक्रॉन का संक्रमण कम्युनिटी ट्रांसमिशन पर पहुंच चुका है। उन्होंने सांसदों से कहा कि नया वेरिएंट ब्रिटेन और दुनिया भर में फैल गया है और अब इंग्लैंड में कई ऐसे मामले सामने आए हैं जिनका अंतर्राष्ट्रीय यात्रा या यात्रा करने वालों से कोई संबंध नहीं है। पूरे ब्रिटेन में इस म्यूटेटेड वेरिएंट के कुल 336 पुष्ट मामले सामने आए हैं। केवल रविवार को ही नए 90 केस सामने आए हैं। इनमें से 261 केस इंग्लैंड में, इकहत्तर स्कॉटलैंड में और 4 केस वेल्स में हैं, जबकि उत्तर आयरलैंड में अभी तक एक भी पुष्ट मामला सामने नहीं आया है। इन संक्रमितों में से कोई भी अस्पताल में भर्ती नहीं है। स्कॉटलैंड की प्रथम मंत्री निकोला स्टर्जन ने पहले ही कहा था कि ग्लासगो में एक स्टेप कॉन्सर्ट इवेंट में हिस्सा लेने वाले कई लोगों में ओमिक्रॉन का संक्रमण पाया गया है और एक कम्युनिटी ट्रांसमिशन के स्तर पर पहुंच चुका है। स्वास्थ्य अधिकारियों ने भी कहा कि पिछले सप्ताह में यूके में थोड़ी कम्युनिटी ट्रांसमिशन की बात सामने आ रही थी। जाविद ने कहा कि ये वेरिएंट अधिक गंभीर बीमारी का कारण बन सकता है या नहीं और वर्तमान वैक्सीन इस पर कितनी कारगर है, इसे लेकर पूरी तस्वीर अभी साफ नहीं है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।